हेलो दोस्तो जब भी हम लोग खाना खाते हैं तो खाने में सबसे पहली चीज जो बहुत गोर से नोटिस की जाती है वो है कि खाने में नमक है या नहीं चाहे हम खाना बनाते हुए सबजी में कितने भी मसाले डाल ले या कितना भी अच्छा घी डाल ले लेकिन अगर खाने में नमक नहीं होता तो खाने में एक परतिसत भी स्वाद नहीं आता लेकिन किसी को नहीं पता होता कि हमारे खाने का स्वाद बढ़ाने वाला या हमारे ख इस तार से समझाएंगे कि फैक्ट्रियों में समुद्र के पानी से नमक कैसे बनाये जाता है लेकिन उससे पहले आपको ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है इसको दबा कर इस घंटी को जरूर दबा ले ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रह नमक को बनाने की प्रकिरिया सुरू होती है समुद्र के पानी से क्योंकि समुद्र का पानी खारा होता है और उसमें साल्ट यानि नमक की मातरा काफी ज़्यादा होती है इसलिए फैक्ट्री वाले समुद्र के आसपास वाले इलाकों में ही अपनी फैक्ट्री लगाते हैं ताकि पानी की कमी ने पड़े सबसे पहले खाली जमीन को समतल किया जाता है और उसमें खेतों की तरह छोटी-छोटी क्यारी बनाई जाती है इन क्यारियों को हर रोज बार-बार समुदरी पानी से भरा जाता है जब तक जमीन पक जाती है और खारे पानी की वज़े से पानी सोखना बंद कर देती है अब इस जमीन में जो क्यारियां कटी होती है उनको समुद्री पानी से भरा जाता है इस पानी को अलग-अलग क्यारी में मिट्टी से बनी नालियों की मदद से बार-बार गुमाये जाता है मतलब पानी को कभी इस क्यारी में तो कभी उस क्यारी में ऐसे बेजा जाता है अलग-अलग क्यारियों में घूमने की वज़े से हलका पानी धूप और हवा के कार्ण भाब बनकर उड़ जाता है गर्मियों में हलके पानी को उड़ने में भी कम से कम साथ दिन लग जाते हैं और सर्दियों में कम से कम 20 से 25 दिन लग जाते हैं जब हलका पानी उड़ जाता है तो नीचे भारी पानी बच जाता है जिसको लोहे के बने हुए ओजारों की मदद से वरकर कभी इधर तो कभी उदर करते रहते हैं जिसकी वज़े से जो थोड़ा बहुत पानी होता है वो भी उड़ जाता है और नीचे सफेद सफेद पाउड जैसा कच्चा नमक बच जाता है जिसको लोहे के उजारों की मदद से धेरियां बनाकर इकठा कर लिया जाता है अब इस कच्चे नमक को इन क्यारियों से उठाकर फैक्टरियों के अंदर ले जाये जाता है क्योंकि इस नमक में रेत, मिट्टी या कंकर जैसी असूदियां होत और यह नमक खाने के लाइक नहीं होता अब इस कच्चे नमक को फैक्टरियों के अंदर अच्छे से मशीनों में घुमा कर और पतली पतली बारिक जालियों से चान कर और वाइबरेटर मशीनों से चान कर इसमें से मिट्टी और कंकड को अलग कर लिया जाता है फिर इसमें आय इस नमक को फिर से मशीनों के दवारा अच्छे से साफ किया जाता है और साफ करने के बाद इस नमक को थेलियों में पैक कर लिया जाता है और इसको मार्किट में बेचने के लिए भेज दिया जाता है तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि समुद्र के पानी से फैक्टरी वाले नमक कैसे बनाते हैं अगर आप लोगों को हमारी है वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर जरूर करें धन्यवाद